नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं himadri speciality chemical limited के ऊपर। क्या HSCL के share में गिरावट पूरी हो चुकी है? क्या गिरावट का जो सिलसिला है वो पूरा हो चुका है? आज हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं। और हमने कहा था पिछली कई वीडियोस में हम बात कर चुके हैं, पचास रुपए का वो लेवल है जो लक्ष्मण रेखा अगर कहें तो वो समझ लीजिए, उसके टूटने के बाद उसे कवर करने की कोशिश करी स्टॉक के, इस, स्टॉक ने, लेकिन ऊपर टिक नहीं पाया और फिर नीचे आ गया। अब चलिए हम देखते हैं इसके चार्ट को और समझते हैं, और साथ में यहाँ पर स्मॉल कैप का भी चार्ट देखें, क्योंकि ये company small cap के अंदर आती है और स्मॉल कैप में ऑलरेडी 600 से 800 पॉइंट की गिरावट हो चुकी है। अब क्या उसमें बॉटम बन रहा है? अगर उसमें बॉटम बन जाता है, स्मॉल कैप की चार्ट में बॉटम बन जाता है, तो यहाँ पर आपको HSCL में एक भारी अच्छी खासी तेजी दिखेगी, साथ ही और स्मॉल कैप के शेयर्स में। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये स्मॉल कैप का चार्ट है आपके सामने। अब आपको हकीकत दिखाऊं कि HSCL के साथ साथ सिर्फ HSCL में नहीं, अगर आपके पास स्मॉल कैप के शेयर्स हैं जो पचास रुपए के नीचे होंगे तो असल में वो भारी गिरावट का सामना कर रहे होंगे। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि स्मॉल कैप चल रहा था टॉप पर। अब इसका मतलब ये नहीं टॉप से गिर गया, अब मतलब गिरा तो है ही, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि टॉप पे चल रहा था तो यहाँ पर जो है गिरावट आ गई। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पाँच हज़ार तीन सौ तिहत्तर का हाई था स्मॉल कैप का, सबसे हाईएस्ट पॉइंट पर ट्रेड कर रहा था, ठीक है ना। वहां से यहाँ पर जो है लगातार आपको गिरावट तो दिख ही रही होगी। आ, अगर हम देखें गिरावट तो देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो है गिरावट का सिलसिला चला है। लमसम लमसम ये गिरावट का सिलसिला स्टार्ट हो गया तीन अगस्त से। तीन अगस्त से लगातार यहाँ पर गिरावट है स्मॉल कैप, स्मॉल कैप में और इंडेक्स में या स्मॉल कैप के शेयर्स में कहें तो। अब ये उस जगह पर आ पहुंचा है जहां पर इसका थमना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आज ये सेलिंग का डे है, ये आज की कैंडल है, ध्यान रखिए। और ये यहां से रिकवर हुई है, जहां से इसने चलना स्टार्ट हुआ था वहां से ये रिकवर हुई है। तो उम्मीद है कि, अ, शायद यहाँ पर जो स्मॉल कैप का जो बॉटम है वो शायद यहाँ पर बन चुका होगा, शायद, पक्का नहीं है, शायद अगर एक झटका आया तो ये लेवल टूट जाएगा और इसके नीचे अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट चला कर गया, स्मॉल कैप का इंडेक्स बता रहा हूँ, इसे समझने वाली बात है, ये आपके मतलब की बात है। चार हज़ार आठ सौ पैंतालीस से नीचे अभी अभी काम कर रहा है और चार हज़ार आठ सौ बत्तीस का वो लेवल है, लक्ष्मण रेखा है स्मॉल कैप के चार्ट के लिए, ठीक है ना दोस्तों। अगर ये चार हज़ार आठ सौ बत्तीस के नीचे जाता है तो HSCL क्या बाकी जितने स्मॉल कैप शेयर्स हैं उनमें भी भारी गिरावट यहाँ पर सामना और करना पड़ सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। काफ़ी शेयर्स में पचास पचास साठ साठ परसेंट की गिरावट आ चुकी है, तो इसको ध्यान रखिएगा दोस्तों। उम्मीद है आप यहाँ पर समझ गए होंगे अच्छी तरीके से स्मॉल कैप को। अब चलिए हम देखते हैं HSCL अपना चार्ट। तो दोस्तों ये HSCL का चार्ट है हमारे सामने और हमने इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्टडी की थी। ये लाइन जो है, ये लेवल जो था पचास रुपये सत्तर पैसे का ये टूटा, घर ही हो गया। उसके बाद स्टॉक 43 के लेवल्स आ गए। और ये हम बहुत बहुत पहले भी हम बात कर चुके थे, ये लमसम बात की थी हमने लमसम लमसम चार से पाँच महीने पहले, जब ये चैनल स्टार्ट ही हुआ था। सबसे पहले मैंने HSCL के ऊपर ही सबसे बड़ी कवरेज यहाँ पर जो है HSCL के ऊपर दी थी। जब टेस्ला इंडिया के अंदर आ रही थी तब हमने इसके बॉटम के ऊपर बात की थी कि इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है वो पचास रुपये का है। पचास रुपये या फोर्टी नाइन के आसपास मैंने बताया था उस वक्त, तो ध्यान रखिएगा। ठीक है, वो बात की बात है। अभी जो है वो इस वक्त क्या है, इस वक्त आपके सामने एक ही चीज़ है, स्टॉक रिकवर करे, ऐसा रिकवर करे कि भैया पचास रुपये अस्सी पैसे के ऊपर यहाँ पर जो है ये स्टॉक निकल जाए। पचास रुपये अस्सी पैसे पार करने का मतलब ये है कि नई तेजी की फिर शुरुआत, अपने एक सबसे इंपॉर्टेंट लेवल पर वापस आ जाना। तो पचास रुपये अस्सी पैसे का वो लेवल है जब हम वापस आएंगे इसके ऊपर और दो दिन यहाँ पर रहेंगे तो यहाँ पर जो है एक अच्छी खासी तेजी हमको देखने को मिलेगी। बाकी फंडामेंटल वही है, थोड़े से जो स्टॉक के जो रिजल्ट है क्यू वन के तो वो थोड़े से हल्के से माइनर से वीक रहे हैं। और साथ ही इसका मैं बता दूं, ना कि HSCL के बल्कि टाटा केमिकल्स, बल्कि और चाहे कोई भी आप स्टॉक देख लें, बड़ा या छोटा कोई भी आप स्टॉक देख लीजिए, क्यू वन सबके यहाँ पर जो है वीक ही रहे हैं। अगर हम क्यू फोर से कंपेयर करें, अगर हम इस क्यू वन को, जून के क्यू वन को पिछले साल 2020 के जून को कंपेयर करेंगे तो ही हमको पता चलेगा कि इतना बढ़िया रिजल्ट है। बाकी अगर क्यू फोर से कंपेयर करते हैं तो बहुत ख़राब आते हैं रिजल्ट हमको दिखते हैं किसी भी स्टॉक के, ध्यान रखिएगा। तो ठीक है, ये उन लेवल पे आ, आ गया है जहां से इसने तेजी भरना स्टार्ट की थी। तो उम्मीद है जिसे भी नई खरीदारी करनी है, मैं आपको बताऊं 41 का आराम से आप स्टॉप लॉस लगाओ, आराम से, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप जो है 40.20 के आसपास का स्टॉप लॉस लगाओ। सबसे बेहतरीन स्टॉप लॉस जो है वो नई खरीदारी के लिए रहेगा। जैसे एवरेज करना है, एवरेज की मैंने आपको बहुत पहले बात की थी, हर वीडियो में HSCL के ऊपर मैं बात करता हूँ, एच, अ, अ, जो है हर वीडियो में जो है वो मैंने आपसे बात करी थी इसके ऊपर। तो ध्यान रखिए, अगर आपको एवरेज करने की सोच रहे हैं, अगर आपको लगता है कि कंपनी जो है वो आगे चल के कुछ अच्छा करेगी तो आप एवरेज करके चल सकते हैं इस लेवल पर। स्टॉप लॉस आपको सिर्फ यहाँ पर जो है 40.20 के आसपास का स्टॉप लॉस रखना होगा और रखना भी चाहिए, और आप लेकर चल सकते हैं 40.20 का स्टॉप लॉस, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नई खरीदारी जैसे करनी है वो 40.20 के आसपास का स्टॉप लॉस लगाए और यहाँ पर जो है आप स्टॉप लॉस लगाकर यहाँ पर जो है नई पोजीशन यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर स्मॉल कैप यहाँ पर हाल बिगड़ा तो आप ये समझ लीजिएगा कि इसका HSCL हुआ या बाकी कोई भी हुआ स्मॉल कैप वाले शेयर्स सबके हाल जो है वो बिगड़ते हुए नजर आएंगे। हम सिर्फ यहाँ पर जो है सिर्फ चार्ट के तौर पे कह सकते हैं सारे के सारे इसने गेन खत्म कर दिए हैं। HSCL की अगर बात करें तो सारे गेन्स जो है वो खत्म हो चुके हैं। अब जो भी है वो आपके सामने है।
और आप इन्हीं लेवल से जो है वो आपको ट्रेड करके चलना ही होगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, 40.20 जो है वो बहुत ही अच्छा लेवल रहेगा स्टॉप लॉस के लिए और नए खरीदारी के लिए जो लेवल अभी चल रहे हैं वो ठीक ठाक लेवल हैं। अब जो होल्ड कर रहे हैं पुराना उनके लिए क्या, तो देखिए आप वेट करिए 50.80 के ऊपर आने का, इसके ऊपर आएगा तो एक अच्छी भारी तेजी हमको देखने को मिलेगी। लेकिन दिक्कत यह है कि इसमें ऑपरेटर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं HSCL में, नहीं तो फंड हाउसेस आके बेच लेते हैं अपना माल। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है सेलिंग बढ़ जाती है और शायद यहाँ पर जो है जितनी सेलिंग आनी थी मेरे ख्याल से आ चुकी है, HSCL के अंदर आ चुकी है। तो ध्यान रखिएगा ये शायद यहाँ आसपास जो है वो बॉटम बनने का टाइम है, स्मॉल कैप जो है वो यहाँ पर बॉटम बनने का टाइम है, लेकिन इस पे जो है आपको 40.20 के आसपास का स्टॉप लॉस रखना ही होगा। ध्यान रखिएगा, आपको रखना ही चाहिए, आप लेकर चल सकते हैं ये 40.20 का स्टॉप लॉस। तो उम्मीद है आप मेरी बात को समझ गए होंगे। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिस्की है इस वक्त, इस वक्त रिस्की है बिल्कुल है। यहाँ पर स्मॉल कैप जो है वो यहाँ पर तेज़ी से गिर रहे हैं, लड़खड़ा रहे हैं स्मॉल कैप। अब जैसे ही स्मॉल कैप में तेज़ी स्टार्ट होगी, आपको HSCL के शेयर्स हैं या स्मॉल कैप के और शेयर्स हैं जो आपके पास हैं या और जितने की हम बात करते हैं, सभी में एक अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। हम सभी को एक अच्छी तेज़ी जो है वो देखने को मिल सकती है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, लेकिन अगर हाल ख़राब होता है तो यहाँ से इस काउंटर से दूर रहिएगा बिल्कुल। अगर स्मॉल कैप में गिरावट और बढ़ती है तो दूर रहना है, हर शेयर से दूर रहना है स्मॉल कैप के और मिड कैप के। तो ध्यान रखिएगा, इससे भी, इसमें भी गिरावट का सामना करना पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा, इसमें भी गिरावट आ सकती है अगर स्मॉल कैप गिरा, इसीलिए 40.20 के आसपास का स्टॉप लॉस है जो नई पोजीशन क्रिएट करना चाहते हैं, ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद है बात को समझ गए होंगे। जिनके पास पुराना, अ, पुराना, अ, जो शेयर्स हैं वो भी यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए हैं। लॉन्ग टर्म वाले बने रहिए, नीचे और आए तो यहाँ पर और ख़रीदारी करके चल सकते हैं। ध्यान रखिएगा, ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए है, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा शेयर है, केमिकल सेक्टर का सबसे बेहतरीन शेयर्स में से एक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो उम्मीद है पूरी बात समझ में आ गई होगी। आपको मैंने स्टॉप लॉस के लेवल बता दिए, यहाँ आप खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन वो आपको स्टॉप लॉस एक लेकर चलना ही होगा, तो आप उसे भी लेकर चल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ गलती लगती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए, कुछ पूछना है, कुछ बताना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल करिए सब्सक्राइब, प्लस बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आपके पास नए नए नोटिफिकेशन जो है वो आपके पास आता रहे। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।